Ganga और Jamuna पार्टनर हैं in the ratio two is to one. उन्होंने Saraswati को पार्टनर बनाया है 1/5 शेयर के लिए, और जिस दिन उन्होंने Saraswati को पार्टनर बनाया उस दिन Ganga की कैपिटल है रुपीज़ 1,02,000, Jamuna की कैपिटल है रुपीज़ 73,000 और प्रीमियम फॉर goodwill जो Saraswati लेकर आई है वो है रुपीज़ 25,000। और कोई और फर्दर इन्फॉर्मेशन नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन में आपसे इतनी इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे कहा गया है कि बताइए Saraswati को कितनी कैपिटल लानी होगी अगर उसने कहा है कि वो proportionate अमाउंट ऑफ कैपिटल लेकर आएगी इनटू द बिजनेस। आपको पता लगाना है कि Saraswati कितनी कैपिटल लेकर आएगी, ठीक है बच्चों। तो बच्चों आप कंबाइंड कैपिटल निकाल लीजिए ऑफ Ganga एंड Jamuna. 1,02,000 जो Ganga की कैपिटल थी, 73,000 जो Jamuna की कैपिटल थी, प्लस 25,000 जो प्रीमियम लाया गया है वो भी इन्हीं लोगों को मिलना है। वो अलग बात है टू टू वन के रेशियो में मिलना है, लेकिन मिलना इन दोनों को ही है। तो कंबाइंड कैपिटल का पार्ट ये प्रीमियम फॉर goodwill भी होगा जो Saraswati लाई है इनके लिए। तो इनकी जो कैपिटल है वो आ जाएगी, इन तीनों को अमाउंट को जोड़ेंगे तो रुपीज़ 2 लाख, ठीक है बच्चों। अब Saraswati जो है वो 1/5 शेयर के लिए आई है, तो उसे 1/5 कैपिटल लेकर आनी है इनटू द बिजनेस। अगर उसकी कैपिटल 1/5 होगी तो Ganga और Jamuna की कंबाइंड कैपिटल जो है वो 4/5 होनी चाहिए। Saraswati की कैपिटल अगर 1/5 है तो इन दोनों की कंबाइंड कैपिटल कितनी है बच्चों, 4/5। और अगर आपको फर्म की 4/5 कैपिटल पता है तो आप फर्म की टोटल कैपिटल भी निकाल सकते हैं। और जब फर्म की टोटल कैपिटल निकल आएगी तो फिर 1/5 कैपिटल भी आ जाएगी, यानी Saraswati कैपिटल भी आ जाएगी। तो यानी हम कह सकते हैं कि 4/5 of total capital is equal to 2 lakh. ठीक है बच्चों, टोटल कैपिटल का 4/5 अगर 2 लाख है तो टोटल कैपिटल निकल आएगी 2 लाख इंटू फाइव बाई फोर, जो कि निकल कर आएगा 2,50,000। इसका मतलब फर्म की टोटल कैपिटल जो है वो 2,50,000 है और Saraswati की कैपिटल जो होगी वो होगी 2,50,000 इंटू वन बाय फाइव, यानी कि 50,000। इसका मतलब Saraswati को जो कैपिटल लेकर आनी है वो है रुपीज़ 50,000। ठीक है बच्चों, तो it's a very simple question, very easy question.
And very important question for your board exam 2024.